हेलो स्टूडेंट, मैं फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं Allen guide channel में। तो आज मैं आपको फिर से, पिछले वीडियो में आपने देखा था कि क्लास नाइन का वेस्ट बंगाल बोर्ड का मैंने 8.1 चैप्टर का फोर नंबर तक कंप्लीट किया था, ठीक है।
नाही भीक म्हणून घे नवीन
तो आज फैक्टर है, फैक्टर चैप्टर अभी रनिंग में है, चल रहा है, तो हम आज आपको पाँच नंबर से बताएंगे। पिछले वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप लोग जाके चेक कर सकते हैं हमारे प्लेलिस्ट में, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो पाँच नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है देखिए, पाँच नंबर क्वेश्चन में दिया है x cube minus nineteen x minus thirty, ठीक है।
उद्या
तब हम इसको जीरो करने के लिए क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले चेक कर लेते हैं बाहर में। बाहर में चेक करेंगे तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे one plus minus one put करके देखेंगे, फिर प्लस माइनस टू पुट करके देखेंगे, उसके बाद आगे आगे बढ़ते जाएंगे। तो सबसे पहले हम प्लस वन पुट करके देख लेते हैं। वन पुट करेंगे तो यहाँ पे देखिए one minus nineteen minus thirty कभी नहीं होगा zero. Plus minus one put करके देखते हैं, तो माइनस वन पुट करेंगे तो यहाँ पे देखिए minus one plus nineteen minus thirty, देखिए इकतीस हो गया, ये भी नहीं माइनस हुआ। टू पुट करके देखते हैं, टू पुट करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, टू पुट करेंगे तो यहाँ पे हमारा एट माइनस उन्नीस दूनी का अड़तीस, ये और ज़्यादा हो गया, तीस अड़तीस माने अड़सठ हो गया माइनस में, ये भी नहीं हुआ। माइनस टू पुट करके देखते हैं, माइनस टू पुट करेंगे तो यहाँ पे देखिए माइनस में एट माइनस माइनस प्लस अड़तीस, उन्नीस दूनी का अड़तीस और माइनस तीस, देखिए माइनस तीस और आठ, अड़तीस हो गया, अड़तीस माइनस अड़तीस इक्वल टू जीरो हो गया।
घरातल्या फोनवरनं झालं.
तो यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, माइनस टू पुट करने पे जीरो हो जा रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए लिखते हैं taking x is equal to minus two we get, Hindi में लिख लीजिएगा, x, x बराबर माइनस दो लेने पर माइनस टू का cube minus nineteen into minus two minus तीस is equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए माइनस आठ माइनस माइनस प्लस अड़तीस और ये माइनस तीस is equal to zero. तो हमारा क्या फैक्टर क्या हो जाएगा, फैक्टर थ्योरम थी, फैक्टर थ्योरम से क्या हो जाएगा हमारा, देखिए x is equal to minus two है तो हमारा x plus two is a factor, ठीक है। तो यहाँ पे हम हिंदी में लिख लेंगे x plus two एक गुणनखंड है, ठीक है, या फिर उत्पादक भी बोलते हैं शायद इसको। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप क्या है, क्वेश्चन को उतारना है हमें, तो x cube minus nineteen x minus thirty. अब हम एक स्टेप को छोड़ के दूसरे स्टेप में क्या लिखना है हमें, देखिए x का क्यूब है तो यहाँ पे हम तीन बार लिखेंगे x plus two x plus two और एक्स प्लस टू, ठीक है। अब हमें क्या करना है, देखिए
हा इथं हा.
यहाँ पे
हा.
हम डायरेक्ट देखिए यहाँ पे क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करते हैं। एक्स क्यूब लाना है तो हम यहाँ पे एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए x cube plus two x square.
हा.
अब इसको हमको क्या करना है, टू एक्स स्क्वायर नहीं है तो माइनस टू एक्स स्क्वायर लाना, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। माइनस टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे देखिए माइनस टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा। माइनस टू को प्लस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे माइनस फोर एक्स आ जाएगा। अब देखिए माइनस फोर एक्स है, यहाँ पे नाइनटीन एक्स है, तो हमें फिफ्टीन एक्स लाना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे अब फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमें कितना माइनस में फिफ्टीन लाना है, तो यहाँ पे माइनस फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे माइनस फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा देखिए माइनस फिफ्टीन एक्स और माइनस तीस, ठीक है। अब हम इसका देख लेंगे, इसमें कॉमन क्या है हमारा, इसमें कॉमन है हमारा एक्स प्लस टू और बाकी जो बचा हमें उतार देना है x square minus two x minus fifteen. अब इसके आगे का स्टेप क्या है, देखिए हमारा ये मिडिल टर्म फैक्टर है होगा कि नहीं वो देखना है। तो हमारा ये पाँच तीन पंद्रह, पाँच तीन पाँच में से तीन गया दो, यानी कि हमारा मिडिल टर्म फैक्टर हो रहा है। तो x plus two into x square minus पाँच तीन पंद्रह five x plus three x minus fifteen. यहाँ पे एक्स प्लस टू, यहाँ पे एक्स कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ पे एक्स माइनस फाइव, यहाँ पे प्लस थ्री कॉमन हो जाएगा, एक्स माइनस फाइव।
मला माझ्या लय बोलत आणि बघितलं ऐकलंय त्याचं तुला गावतो ते एकदा जाऊन आता माझा प्रश्न ह्याच्यात नाही आहे माझं कर वाढलंय पुढलं करतो त्याला एकदा एकदा झोपत आहे काहीतरी विचार त्याला भरपूर.
यहाँ पे अब देखिए एक्स प्लस टू हो गया, यहाँ पे एक्स माइनस फाइव और एक्स प्लस थ्री, यही हमारा उत्तर हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
धावतो दोघा दोघी कशी असते ना जरा धावतो सगळ्या सगळ्याच धावतो.
छः नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, four a cube, four a to the power cube minus nine a square plus three a plus two.
हं.
डरना नहीं है, बहुपदी गुणनखंडीय है हमारा, तो इसमें बहुपद दिया हुआ है तो इससे हमें घबराने की जरूरत नहीं है, हमें जो अपना स्टेप है वही फॉलो करना है।
हं.
तो यहाँ पे हम पहले plus minus one plus minus two ऐसे करके पुट करके देखेंगे। तो सबसे पहले वन पुट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए four minus nine plus three minus sorry plus two, तो यहाँ पे देखिए तीन दो पाँच चार नौ, नौ माइनस नौ इक्वल टू जीरो, मतलब वन ही करने पे ही जीरो हो गया।
हं.
तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, taking a equal to mine a equal to minus नहीं one, a equal to one
हं.
then we get a बराबर एक लेने पर हमें मिला, क्या मिला, four a to the power cube minus nine one to the power square plus three into one plus two.
डायरेक्ट ट्रक न ठोकून येऊन तिथं.
यहाँ पे हो गया four minus nine plus three plus two is equal to तीन पाँच नौ, नौ माइनस नौ is equal to zero. अब हमारा क्या फैक्टर हो जाएगा, ए इक्वल टू वन है तो a minus one is a factor, factor theorem के मुताबिक ये हमारा फैक्टर हो गया। तो अब क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप हमारा है सवाल को उतारना है। सवाल को उतारते हैं, सवाल को उतारते हैं तो क्या है सवाल हमारा, four a cube minus nine a square plus three a plus two. अब नेक्स्ट स्टेप क्या है कि स्टेप को छोड़ के सेकंड स्टेप में हमें क्या लिखना है, जो हमारा फैक्टर है उसे तीन जितना का पावर है उतना बार लिखना है। हमारा पावर तीन है तो तीन बार लिखना है, तो a minus one, a minus one और ए माइनस वन लिख लिया। अब हमें क्या करना है, अब हमें देखना है फोर ए क्यूब लाना है ए से। फोर ए क्यूब लाने के लिए क्या करना होगा, हमें फोर ए, ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना होगा। फोर ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है देखिए, फोर ए क्यूब पहला टर्म आ गया, दूसरा टर्म में क्या आ रहा है माइनस फोर ए स्क्वायर। यहाँ पे देखिए फाइव फोर ए स्क्वायर, यहाँ पे माइनस नाइन ए स्क्वायर है, तो हमारा कितना कम हो रहा है, यहाँ पे पाँच कम हो रहा है, तो पाँच लाने के लिए हमें फाइव ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव में करेंगे तब माइनस आएगा, तो यहाँ पे माइनस फाइव ए से मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे माइनस फाइव ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus, minus five a square, minus five a square और minus minus plus five a, ठीक है। अब क्या करना है हमें, देखिए प्लस फाइव ए यहाँ पे माइ यहाँ पे थ्री ए है हमारा, थ्री ए यहाँ पे पाँच दो ज़्यादा हो गया, दो ए ज़्यादा हो गया है, तो हमें इसको क्या करना होगा, माइनस करना होगा दो ए को। तो माइनस टू ए लाने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पे माइनस टू से मल्टीप्लाई करना होगा, तो minus two a minus minus plus two, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा देखिए क्या कॉमन हो गया, कॉमन हमारा वही ए माइनस वन हो जाएगा, बाकी का क्या बच गया हमारा four a square minus five a minus two, four a square minus five a minus two, ठीक है।
बाहेर जायचं बाहेर जायचं नाही आपल्या पिल्लं तर बोलवायला जायचं नाही.
यही हमारा उत्तर हो गया।
बाहेर घरात घ्यायचं नाही बाहेर. आणि त्या अंद्याला अंद्याला का अंद्याला संध्याकाळी फोन करतो संध्याकाळी.
चार दूनी का आठ, ये फैक्टर नहीं होगा, चार दूनी का आठ, आठ में से पाँच लाना है, नहीं होगा ये फैक्टर, यही हमारा आंसर हो गया।
काढली हाऊस विचारतो बघ बघ तू. नाही तर अंड्या अंड्याची म्हैस नाही काढली तर विचार. आणि अंड्याला टोपडा तू उकडतो आता.
चलिए छः नंबर क्वेश्चन हो गया। अब हम सात नंबर की ओर चलते हैं।
तुला पण लावतो आता. त्याला संध्याकाळी फोन लावतो आता नाही तो.
आता तुझ्या जर असताना फोन लावतो त्याला. तू काय काय सांगितलं तुझ्या बरोबर काय नाही.
सात नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, x cube
कुठल्या साहेबाला सांग म्हणा कुठल्या पण सांग.
minus nine x square plus twenty three x minus fifteen, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, टेकिंग एक्स इक्वल टू कितना लेना है हमें, तो हमें फिर पुट करके देखना है, तो पुट करते हैं। चलिए सबसे पहले वन पुट करके देखते हैं। वन पुट करेंगे तो देखिए one minus nine plus twenty three minus fifteen, पंद्रह नौ कितना हो गया चौबीस, पंद्रह और नौ चौबीस, और ये तेईस एक चौबीस, ये पहले ही वन लेने पे ही जीरो हो जा रहा है, यानी कि x is equal to one लेने पे जीरो है। We get one to the power cube minus nine into one का square plus twenty three into one, बिंदी नहीं है, वन माइनस फिफ्टीन। ये देखिए हमारा one minus nine plus twenty three minus fifteen, twenty four minus twenty four is equal to zero. Then हमारा फैक्टर क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स is equal to one है तो यहाँ पे हमारा फैक्टर हो जाएगा x minus one is a factor, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या है, देखिए नेक्स्ट स्टेप में हमारा क्वेश्चन उतारना है, तो हम उतार देते हैं nine x square plus twenty three x minus fifteen. एक स्टेप को छोड़ना है, दूसरे स्टेप में हमें क्या लिखना है, जो हमारा फैक्टर उसे जितना का पावर है उतने बार लिखना है, तो तीन है तो तीन बार लिखेंगे हम, sorry minus one minus one और माइनस वन। अब हमें क्या करना है, एक्स क्यूब लाना है। एक्स क्यूब लाने के लिए हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देंगे। एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमारा x cube minus x square आ जाएगा। अब हमारा आठ कम है तो यहाँ पे आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे, एट से मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन हमें माइनस में लाना है तो यहाँ पे माइनस एट एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एट एक्स स्क्वायर। अब ये दोनों बराबर हो गया। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus minus plus eight x, plus eight x है तो अभी हमारा कितना कम है, तेईस में से आठ गया कितना बचा, तेरह में से आठ गया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हमारा अभी पंद्रह बच गया।
रेकॉर्ड झालं नाही तिला कुठल्या नाव सांगणार आहे तुला काय म्हणणार आहे माहिती आहे का? तिला म्हणणार आहे पैसे काढले की पैसे.
तो हमारा क्या करना है, प्लस में आठ है, हमें और पंद्रह लाना है। पंद्रह लाने के लिए क्या करना होगा, पंद्रह प्लस पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि हमारा पंद्रह प्लस में लाना है, तो यहाँ पे हम प्लस फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं।
पण तिला म्हणा तिला तिला काय म्हणा माहिती आहे? तिला म्हणणार आहे मी तू आता पैसे काढ एकूण मधलं घरातले पैसे करून फक्त रेकॉर्ड नाही सगळं बंद.
फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए प्लस फिफ्टीन एक्स
I S state आता हो.
minus fifteen, ठीक है।
ते पण चार महिन्यात.
अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, इधर ले लेते हैं। यहाँ पे हमारा देखिए सबसे पहला ये कॉमन हो जाएगा, x minus one is a common. क्या बच गया हमारे पास, x square minus eight x plus fifteen बच गया। अब यहाँ पे देखेंगे पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच और प्लस तीन इजकल टू आठ आ रहा है, मतलब ये इसका मिडिल टर्म फैक्टर हो जाएगा। तो एक्स माइनस वन यहाँ पे हो गया हमारा
हा.
x square minus five x minus three x plus fifteen. अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, देखिए यहाँ पे x कॉमन हो जाएगा तो x minus five minus three common हो जाएगा तो x माइनस फाइव,
मारलं का नाही एका महिन्यात चालत पण त्यासनी मारताना सगळं घरदारच मारायचं कोणी पण मारायचं मी यात लावायचं हात लावायचा नाहीतर घरात त्यांच्या एक जिवंत दिसणार नाही मी सांगतोय. नाहीतर मी तुला नाही मारलं ना मी स्वतः आत्महत्या करेन.
यहाँ पर x माइनस वन, यहाँ पे क्या कॉमन हो जाएगा x माइनस फाइव, यहाँ पे क्या कॉमन हो जाएगा x माइनस थ्री।
नवा मी तुला अजून अजून सांगतोय काय मी जर त्यासनी नाही मारलं का नाही मी स्वतः आत्महत्या करेन अजून सुद्धा सांगतो तुला.
यही हमारा उत्तर हो गया, ठीक है।
आणि पोराची शपथ घेऊन सांगतोय नुसता त्यांनी हात लावला पाहिजे पूर्ण घर सकट नाहीतर एक मग तू विषय दे पूर्ण मी आत्महत्या करणार मग.
सात नंबर कंप्लीट हो गया। अब आठ नंबर की ओर चलते हैं। एट नंबर क्वेश्चन में देखते हैं क्या है।
नवं सांगतोय काय ते नुसते हात लावून द्यायचा आणि त्यासनी नाही मारली का नाही पोराच्या मी स्वतः मी आत्महत्या करणार मग.
आठ नंबर क्वेश्चन में दिया है five a cube plus eleven a square plus four a minus two. अब इसको क्या करना है हमें, taking a equal to क्या लेंगे, देखिए हम यहाँ पे फिर पुट करके देखेंगे plus minus one plus minus two ऐसे करके पुट करते देखते रहेंगे। तो सबसे पहले वन पुट करके देखते हैं, तो यहाँ पे five plus eleven plus four minus two, तो यहाँ पे देखिए चार, ये पूरा ही प्लस में है, ये सिर्फ माइनस टू में है तो ये माइनस नहीं होगा, फैक्टर जीरो नहीं होगा, जीरो तक। उसके बाद नेक्स्ट माइनस वन पुट करते हैं, तो माइनस वन पुट करेंगे तो यहाँ पे देखिए माइनस फाइव प्लस यहाँ पे हो जाएगा प्लस माइनस, ये ए स्क्वायर है तो ये प्लस प्लस में ही रहेगा, eleven plus minus minus four minus two, तो यहाँ पे माइनस दो माइनस चार यानी कि छः पाँच ग्यारह माइनस में और प्लस में जीरो हो गया, यानी कि हमें यहाँ पे माइनस वन लेना है। तो यहाँ पे हम a equal to minus one ले लेते हैं, then we get five into minus one का cube plus eleven into minus one का square plus four into minus one minus two. यहाँ पे क्या हो गया देखिए minus five plus eleven minus four
दोन तीन वर्ष.
minus four minus two, यहाँ पे eleven minus eleven equal to zero.
जाऊ दे जरा त्याला परत
हमारा फैक्टर क्या हो जाएगा देखिए, a equal to minus one है तो यहाँ पे हमारा a plus one is a factor.
एकाला पण खाऊन देणार नाही मी पण खाणार नाही सोडून
Then हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, क्वेश्चन को उतारना है, तो यहाँ पे क्वेश्चन उतार देते हैं, plus eleven i square plus four a minus two. यहाँ पे हमारा एक, एक स्टेप को छोड़ना है, नेक्स्ट स्टेप में क्या लिखना है, हमारा जो है क्यूब है तो तीन बार लिखना है, तो a plus one, a plus one, a plus one. अब यहाँ पे देखिए ए क्यूब लाना है, फाइव ए क्यूब लाना है, तो यहाँ पे हम फाइव ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमारा आएगा five a cube. Next step में क्या हो जा रहा है देखिए, प्लस में फाइव ए स्क्वायर हो रहा है, लेकिन यहाँ पे हमारा क्या है इलेवन है, तो हमारा छः कम है, तो यहाँ पे छः ए से प्लस छः ए से सिक्स ए से मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे सिक्स ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा देखिए सिक्स ए स्क्वायर, छः पाँच ग्यारह हो गया, यहाँ पे हो जाएगा प्लस सिक्स ए। यहाँ पे क्या है हमारा फोर ए है, फोर ए है, यहाँ पे हमारा दो ज़्यादा हो गया तो दो कम करने के लिए क्या करना होगा, माइनस टू से मल्टीप्लाई करना होगा, तो टू एस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू ए हो जाएगा, तो minus two a minus plus minus two, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होगा देखिए, यहाँ पे हमारा a plus one, a plus one common हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, five a square plus six a minus two, ठीक है, यही हमारा आंसर हो गया। आठ नंबर सवाल भी कंप्लीट हो गया है। नाइन नंबर की ओर चलते हैं। नाइन नंबर में क्या दिया है,
नाही तिकडं
नाइन नंबर में two x cube minus x square plus nine x plus five, taking
चल
x is equal to कितना लेना है हमें, देखिए सबसे पहले वन पुट करते हैं, पंद्रह का दस, यहाँ पे वन पुट करके देखते हैं।
मला फोन नाही करायचं
सबसे पहले वन पुट करेंगे, plus minus one, plus minus one put करते हैं तो यहाँ पे two minus one plus nine plus five, नौ पाँच तेरह नहीं हुआ।
मला म्हणते गाडीला बस.
माइनस वन पुट करके देखते हैं तो देखिए minus two
म्हणलं काय इथं काय हे आहे म्हणलं. मग माझ्या नवऱ्याची नोकरी पुढे म्हणलं तुमचा प्रश्न आहे तो तुमचं तुम्ही बघा.
minus one plus minus minus हो जाएगा
मला कसं बसतो गाडीला बसायला.
प्लस पाँच, यहाँ पे हो गया देखिए नौ एक दस दो बारह हो गया, नहीं होगा ये, माइनस टू पुट करते हैं यहाँ देखिए
लय बोलला होता म्हणलं असू दे. मला कशाला काय करणार
टू पुट, पहले टू पुट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दो दूनी के चौदह दूनी का आठ दूनी का सोलह माइनस
ठेवू का?
चार
हा? काय म्हणलीस?
प्लस नौ दुनिया अठारह प्लस पाँच, आठ पाँच तेरह, तेईस हो गया, ज़्यादा हो जा रहा है। माइनस पुट करके देखते हैं, देखिए क्या होता है। माइनस पुट करेंगे तो यहाँ पे आठ दूनी का सोलह minus minus plus minus minus,
माझं काय बोललं असं तरी काय भाण्या गाडीन सर
ठीक है, तो दो दूनी का चार,
मी त्याला सरळ सांगणार मी दारू प्यायला मला फोन म्हणून करू नको. तोंडात असं बाहेर गेलं तर परत काय म्हणायचं नाही केस कर मला कर केस कर मला फरक पडत नाही.
यहाँ पे हो गया आपका माइनस नाइन और प्लस फाइव, ये पूरा नाइन माइनस में हो गया। अब एक बार क्या करते हैं, हाफ पुट करते हैं, हाफ पुट करके देखते हैं। हाफ पुट करते हैं तो हाफ पुट करेंगे तो देखिए क्या होता है, टू इंटू वन का क्यूब यानी कि
हो नको करू दे पण ते नाही करणार मला शंभर टक्के माहिती
वन का क्यूब, टू का क्यूब यानी कि एट,
त्याला माहित आहे ह्यो आलेला माझ्या घरात काय काय बोलून गेला ते चांगलं माहित आहे. नवरा बायको आम्ही गेलेलो तेव्हा.
दो चौके आठ, दो चौके आठ माइनस वन बाई टू का स्क्वायर यानी कि one by four
मग तुला म्हटलं की म्हटलं ते काही नाही विषय नाही काय. अंध्याला पण कसं अंध्याच्या आईचं होतं की संध्याकाळी.
plus nine by two plus five.
संध्याला पण फोन करणार आहे संध्याकाळी. मग त्याला विचारणार आहे. नाही अंध्याला सांगणार आहे.
यहाँ पे ये कट गया, ये ज़्यादा हो जा रहा है, ये भी नहीं होगा।
तू बोलला सर मी येऊन घरी घरात हा? बाहेरचं तुला म्हणलं काय व्हिडिओ करतो घर
माइनस माइनस टू पुट करें, minus one by two put करके देखते हैं। तो minus one by two put करेंगे तो माइनस माइनस में हो जाएगा वन बाई
त्याला की त्याला असं त्याला सांग त्याला सांगणार आहे. तू ये कवा पण गावाला ये आता गावाला येणार आहे.
माइनस में हो जाएगा two into one by eight, ये हो जाएगा आपका माइनस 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 प्लस हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस में वन बाई फोर, ये हो जाएगा आपका minus plus minus minus nine by nine into one by two, ये प्लस फाइव।
तू ये. मग बघू काय करायचं का ना कसं असतं ते. चालतंय. ठेवू का मग?
यहाँ पे देखते हैं, देखिए दो चौके आठ, वन बाई फोर माइनस में, यहाँ पे माइनस में वन बाई फोर, यहाँ पे हो गया minus
मला कुठलाही आपल्याकडं प्रूफ आहे व्यवहारातलं केलेलं काम आहे ते आपलं.
nine by two, nine by two plus five. इसको एक बार एलसीएम ले लेते हैं, फोर, यहाँ पे हो गया माइनस फोर
हं. हं. हं.
माइनस फोर,
हं.
यहाँ पे माइनस वन हो गया माइनस वन, ये हो गया आपका माइनस अठारह और ये हो गया आपका कितना हो गया
हं. ते काय कुठल्या पुराव्याला फोन करणार नाही मला नाही आवडत ते. त्यांच्याला घोड्याच्या पुराव्याने तर आहे सगळी एखादी
बीस, तो यहाँ पे अठारह दो बीस, यहाँ पे
त्यांच्या नादाला हा माणूस ते असतात ती इकडं तिकडं हे करायचं.
बीस बटा बीस इक्वल टू ज़ीरो
त्यांना जमीन द्यायची नाही आमचा हिशेब करा. पाच हजार आलं तर पाच हजार द्यायचं आणि गप्प बसायचं.
बटा में चार इक्वल टू ज़ीरो, यानी कि हमारा minus one by two put करने पे ज़ीरो हो जा रहा है, ठीक है।
वेळ आहे का नाही वेळ येईल ना वेळ येईल दाखवायचं आपण सांगायचं.
तो यहाँ क्या करेंगे हम,
आता नाही दाखवायचं.
one minus one by two लेंगे, then we get, then we get क्या मिलेगा हमें,
भविष्यात एखादं गेलेलं मला नुसतं सांगितलंय ना मग तुम्हाला नाही करायला पाहिजे. कुणाच्या घराला जायचं तेव्हा बरोबर नाही पैसे जायचं बस विषय.
सेम यही, यही स्टेप को आप यहाँ पे पुट कर लीजिएगा, ये वाला यहाँ पे सॉल्व कर लीजिएगा आप लोग। मैं नेक्स्ट स्टेप में चलता हूँ।
काय ते करायचं करायचं मेलं करायचं चार लाख माणसं आहेत.
तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, देखिए x minus one by two equal to x equal to minus one by two, तो हमारा x,
न्यायला माणसं आहेत चार लाख आहेत. आणि कुणाला नाही विचारायचं दाखवायचं.
x is equal to क्या होगा, देखिए minus one by two x, cross multiplication हो गया है। तो और, और फिर क्या मिलेगा हमारा two x plus one is equal to zero, तो हमारा फैक्टर क्या होगा, two x plus one is a factor, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या था, ऊपर वाले क्वेश्चन को नीचे उतारना है, तो यहाँ पे two x cube minus x square plus nine x plus five, एक स्टेप को छोड़ के दूसरा स्टेप में हमें कितना है क्यूब है तो तीन बार लिखना है।
कोण? ते लावायचं म्हणजे ते बरोबर.
यहाँ पे देखिए हमें two x two x cube लेना है, तो यहाँ पे टू एक्स है तो ये एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करने पे टू एक्स क्यूब हो जाएगा, तो यहाँ पे टू एक्स क्यूब यहाँ पे प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर है, तो हमारा पहले से प्लस एक्स स्क्वायर हो गया है, तो माइनस एक्स स्क्वायर करने के लिए यहाँ पे हमें माइनस टू एक्स करना है, यहाँ पे माइनस टू एक्स स्क्वायर करना होगा, तो माइनस टू एक्स स्क्वायर करने के लिए यहाँ पे माइनस एक्स से गुना करने पे हमारा माइनस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो minus, minus two x square यहाँ पे माइनस प्लस माइनस एक्स। अब यहाँ देखिए प्लस में नाइन एक्स है, हमारा यहाँ माइनस में नाइन एक्स आया है, तो हमें क्या करना होगा, टेन एक्स प्लस में लेना होगा तब जाके इसके बराबर होगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम प्लस टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, प्लस टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस टेन से नहीं करना होगा, यहाँ पे हमारा टू है तो यानी कि फाइव से मल्टीप्लाई करने से पाँच दूनी का दस एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पे plus ten x plus five, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप हमें क्या मिला देखिए, यहाँ पे two x plus one, next क्या है x square minus x plus five, यही हमारा आंसर हो गया। अगर डाउट है तो आप लोग कमेंट करिए हमें, या फिर Telegram चैनल पे हमें मैसेज भी कर सकते हैं।
दस नंबर क्वेश्चन में क्या है, two y cube minus five y square minus nineteen y plus forty two. तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे टेकिंग y इक्वल टू क्या लेना है हमें देख लेते हैं। वन पुट करके सबसे पहले वन पुट करेंगे तो यहाँ पे हमारा होगा two minus five minus nineteen plus forty two, plus में फोर्टी टू है उन्नीस, पाँच हो गया चौबीस और दो, चौबीस में से दो गया कितना हो गया बाईस, बाईस और बयालीस बराबर नहीं हो रहा। माइनस वन पुट करके देख लेते हैं, तो माइनस वन पुट करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा देखिए, minus two minus minus plus minus minus five, यहाँ पे होगा आपका प्लस नाइनटीन और प्लस फोर्टीन, ये दोनों ज़्यादा हो जा रहा है फोर्टी टू। टू पुट करके देखते हैं, दो पुट करेंगे तो क्या होगा देखिए, दो पुट करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा दो दिन के चार दिन का टू इंटू एट यानी कि सोलह माइनस यहाँ पे हो गया आपका आ, दो दूनी का चार, पाँच दूनी का दस, दो दूनी का चार, पाँच दूनी का दस माइनस नौ दूनी का उन्नीस दूनी का अड़तीस प्लस फोर्टी टू, सोलह सॉरी पाँच चौके बीस, ये पाँच से चार से गुणा होगा तो बीस होगा, तो यहाँ पे सोलह और बयालीस कितना हो गया फिफ्टी एट माइनस ये कितना हो गया fifty eight equal to zero. तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे, y equal to two, then we get two into one का सॉरी टू का क्यूब माइनस फाइव इंटू टू का square minus nineteen into two plus forty two. यहाँ पे हो गया आपका sixteen minus twenty minus thirty eight plus forty two, fifty eight minus fifty eight equal to zero. अब यहाँ पे हमारा फैक्टर क्या हो जाएगा देखिए, x is y equal to two है तो यहाँ पे हमारा y minus two is a factor from the factor theorem. फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, two y cube minus five y square minus nineteen y plus forty two.
एक स्टेप को छोड़ के दूसरे स्टेप में हमें क्या लिखना है, जो हमारा ये है क्यूब है तो तीन बार लिखेंगे, y minus two, y minus two और y minus two. अब क्या करना है, वाई क्यूब लाना है तो वाई टू वाई क्यूब लाना है तो हमें टू वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा यहाँ टू वाई क्यूब आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, टू वाई क्यूब, यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर वाई स्क्वायर, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फाइव है, तो यहाँ पे हम कितना से मल्टीप्लाई करेंगे तो और एक माइनस फाइव, एक और माइनस वाई स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस वाई से मल्टीप्लाई करने से हो जाएगा। तो यहाँ पे माइनस वाई से मल्टीप्लाई करेंगे हम तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, minus minus y square minus minus plus two y. उसके बाद अब देखिए क्या करना है, यहाँ पे प्लस में टू वाई आ गया है, ठीक है, हमारे यहाँ पे प्लस में टू वाई आ गया, हमारा माइनस में नाइनटीन वाई मानने के पहले से दो ज़्यादा हो गया है, तो उन्नीस दूनी इक्कीस लाना है, इक्कीस हमें लाना है, तो इक्कीस को क्या करना होगा, यहाँ पे इक्कीस प्लस इक्कीस को, तो यहाँ पे आप देखिए क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे टू वाई है तो हमें इक्कीस लाना है, तो इक्कीस हमको क्या करना है, प्लस यहाँ पे माइनस में लाना है, तो माइनस ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए minus twenty one y minus minus plus forty two हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, देखिए इसमें कॉमन क्या होगा हमारा, यहाँ पे हमारा कॉमन हो जाएगा वाई माइनस टू, और ये देखिए क्या बच गया, two y square minus y minus twenty one, यहाँ पे हो जाएगा आपका two y square minus y minus twenty one. ठीक है, अब इसको हम देखेंगे कि मिड टर्म फैक्टर होगा कि नहीं, तो ये देखिए यहाँ पे मिड टर्म फैक्टर हो जाएगा क्योंकि इक्कीस दूनी का बयालीस, ठीक है, इक्कीस दूनी का बयालीस तो सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू आता है, तो यहाँ पे हम सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू के हिसाब से यहाँ पे हम इसको मिड टर्म फैक्टर में ले जाएंगे, तो मिड टर्म फैक्टर में सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू है तो माइनस वाई लाना है, तो यहाँ पे two y square minus seven y plus six y minus twenty one. ठीक है, यहाँ पे minus y by two, sorry y by y minus two, यहाँ पे हम कॉमन क्या हो जाएगा देखिए, तो यहाँ पे हमारा कॉमन हो रहा है टू वाई, नहीं वाई कॉमन होगा, सिर्फ वाई कॉमन होगा, तो यहाँ पे टू वाई माइनस सेवन। ठीक है, यहाँ पे हमारा क्या कॉमन होगा, प्लस यहाँ पे हमारा तीन, तीन कॉमन हो जाएगा, देखिए थ्री कॉमन होगा, तो यहाँ पे थ्री कॉमन होगा, तो यहाँ पे होगा टू वाई तीन सत्ते इक्कीस माइनस सेवन। ठीक है, अब हमारा देखिए y माइनस टू हो गया, इसमें क्या कॉमन है हमारा, तो टू वाई माइनस सेवन और ये वाई प्लस थ्री, यही हमारा आंसर हो गया। तो हमारा एट पॉइंट वन चैप्टर समाप्त हो चुका है। तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में इसके बाद का एट पॉइंट टू चैप्टर स्टार्ट करूँगा।
तो चलिए, आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो आप लोग कमेंट करिए हमें, और हमारे Telegram चैनल पे भी मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपके डाउट को क्लियर कर देंगे हम लोग। Thank you so much.